Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कल 22 जून 24 को नीट यूजी Result और paper leak के regarding काफी सारे चेंजेस हुए हैं। उन चेंजेस के बारे में भी हम बात करेंगे। एक और Exam पोस्टपोन्ड हुआ है उसके बारे में भी बात करेंगे और लास्ट में इसके बारे में भी बात करेंगे कि इन चेंजेस के कारण क्या ReNEET हो सकता है या नहीं हो सकता है, उसके बारे में भी बात करेंगे। हो सकता है तो क्यों हो सकता है, नहीं हो सकता है तो क्यों नहीं हो सकता, इन सब पॉइंट्स के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि नीट पीजी 24 का जो Exam 23 जून 2024 को आज होना था वो पोस्टपोन हो गया है। आपने सुना होगा या मैंने भी वीडियो बनाया था कि जो दो दिन पहले यूजीसी नेट का Exam होना था, Exam हुआ था, वो कैंसिल भी हो चुका है। तो आप देख रहे हैं इन दिनों पेपर में गड़बड़ियाँ हो रही हैं। यूजीसी नेट का जो पेपर है वो टेलीग्राम पर आ गया था। इसी प्रकार की नीट पीजी में भी इस प्रकार की कुछ गड़बड़ियाँ देखने के लिए आई हैं, देखने में आई हैं, जिसके कारण ये पोस्टपोन हुआ है Exam. हालाँकि इसका नया शेड्यूल अभी आया नहीं है। नीट पीजी का Exam एनबी एनबीई द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है और ये पीजी प्रोग्राम यानी एमडी, एमएस, डीएनबी और डिप्लोमा कोर्सेज में admission के लिए ये Exam कंडक्ट होता है। हालाँकि आने वाले समय में तो ये इसको रिप्लेस कर दिया जाएगा नेक्स्ट के द्वारा, क्योंकि नेक्स्ट से ही ये admission होंगे पीजी में। तो ये Exam अभी पोस्टपोन हो चुका है और इसका नया शेड्यूल आया नहीं है। जैसे भी नया शेड्यूल आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब आगे बात करें, काफी दिनों से डिमांड चल रही थी स्टूडेंट्स की, उसमें ये कहा गया था कि ये जो मामला है वो सीबीआई के हैंडओवर कर दिया जाए। जो NEET 24 के Result में गड़बड़ियाँ हो रही हैं, paper leak में गड़बड़ियाँ हो रही हैं और काफी सारी जो गड़बड़ियाँ हैं उनको ठीक करने के लिए सीबीआई से जाँच करवाई जाए। तो फाइनली जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है इन्होंने सीबीआई का ऑर्डर कर दिया है, यानी कि जो NEET 24 का Exam हुआ था, Result आया था, उसकी पूरी जाँच अभी सीबीआई द्वारा करवाई जाएगी। इवन इसमें डाटा की भी जाँच होगी, इसमें paper leak की भी जाँच होगी, इसमें सब प्रकार की जाँच होगी, वो सीबीआई द्वारा करवाई जाएगी। हालाँकि सीबीआई की जाँच में काफी समय लगता है, हम इस बात को जानते हैं। फिर भी अगर एक बार सीबीआई की जाँच हो जाती है तो आने वाले समय में इस प्रकार की गलतियाँ नहीं होंगी। हालाँकि इसमें अभी रूल भी ऐसे बनाए हैं जो दस लाख से लेके एक करोड़ तक का जुर्माना भी है paper leak के regarding Exam में हुई गड़बड़ी के कारण, और तीन से लेके दस साल तक की सजा का प्रावधान भी है जो नया एक्ट लागू किया है Exam में गड़बड़ी को रोकने के लिए, paper leak को रोकने के लिए जो नया नियम पास हुआ है, जो नया एक्ट 2024 पास हुआ है, उसमें ये प्रावधान है दोनों। तो इससे भी एक एग्जाम में गड़बड़ी होने पर काफी अंकुश लगेगा। जो स्टूडेंट नीट यूजी या नीट पीजी 25 का प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके मन में एक डर बैठा हुआ था कि आने वाले समय में भी एग्जाम में ऐसी गड़बड़ियां होंगी क्या, तो मैं उनको बता दूं कि आने वाले समय में इस प्रकार की गड़बड़ियां होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। आप टेंशन फ्री होके अपने स्टडी करें, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट इस माहौल को देख के डर गए थे, लेकिन आने वाले समय में अभी ये मिनिस्ट्री है वो बिल्कुल सजग हो चुकी है, क्योंकि काफी सारी बदनामियां हो गई हैं, काफी सारी ये पकड़ में आ चुके हैं। इसलिए जो नीट 25 का एग्जाम होगा, चाहे वो यूजी का हो चाहे पीजी का हो, फेयर एग्जाम कंडक्ट होगा, तो बच्चों को डरने की आवश्यकता नहीं है इसमें। इसके बाद में जो एनटीए के डायरेक्टर हैं सुबोध कुमार, उनको भी रिप्लेस कर दिया है। उनको श्री प्रदीप सिंह आईएएस हैं, उनके द्वारा रिप्लेस कर दिया है, तो वो कार्यभार संभालेंगे एनटीए का। तो ये दो बड़े बदलाव किए गए हैं। एक इसमें एनटीए की जो कार्यशैली है उसका उसमें क्या सुधार की आवश्यकता है, चाहे वो नीट की एग्जाम का हो चाहे और एग्जाम कंडक्ट करवा रहा हो एनटीए, उसमें क्या-क्या कमियां हैं, इनके लिए, इन कमियों को दूर करने के लिए या इन कमियों की जांच करने के लिए एक कमेटी बैठाई गई है, जिसके चेयरमैन है पूर्व इसरो प्रमुख डॉक्टर के राधाकृष्णन, और इसमें छह इसके सदस्य हैं। इसमें डॉक्टर रणदीप गुलेरिया जो पूर्व डायरेक्टर एम्स के हुआ करते थे वो इसमें सदस्य हैं medical की तरफ से। बाकी इसमें हैदराबाद यूनिवर्सिटी के कुलपति हैं प्रोफेसर बीजे राव, ये भी सदस्य हैं, और इसमें आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर हैं के राममूर्ति, ये भी इसके मेंबर हैं, और पंकज बंसल बोर्ड मेंबर कर्मयोगी भारत इसके सदस्य हैं, और प्रोफेसर आदित्य मित्तल डीन हैं आईआईटी दिल्ली के, ये भी इसके सदस्य हैं, और गोविंद जायसवाल संयुक्त सचिव हैं शिक्षा मंत्रालय के, ये छह सदस्य हैं और एक इसके चेयरमैन है। तो टोटल सेवन सदस्य की ये टीम बनाई गई है और ये जांच करेगी कि एनटीए के अंदर क्या-क्या गड़बड़ियां हैं। तो इसमें सारे के सारे मैटर इसमें देखे जाएंगे कि एग्जाम हॉल में ऑब्जर्वर का क्या काम है, इन्विजिलेटर का क्या काम है, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, कहाँ पर कैमरा लगा होता है, कहाँ कैमरा नहीं लगा होता है, किस प्रकार से प्रिंटिंग प्रेस में पेपर जाता है छपवाने के लिए, उसके क्या-क्या सिक्योरिटी होती है, कौन सी प्रिंटिंग प्रेस में दिया जाता है, इसके बाद में वहां से ये कौन से लॉजिस्टिक के थ्रू ये ले जाया जाता है, बैंक में रखा जाता है, फिर वहां से स्कूल में भेजा जाता है, सेंटर पर भेजा जाता है, सेंटर से फिर वापस कलेक्ट किया जाता है। तो ये सारी की सारी कार्रवाई चेक की जाएंगी। इस जो सेवन सदस्य की जो कमेटी है उसके द्वारा ये सारी की सारी जो एनटीए में कमियाँ हैं उनको भी देखा जाएगा और ये दो महीने के अंदर अंदर अपनी रिपोर्ट सौंप देगी। ये नीट में हुई गड़बड़ियों का भी ये इसमें देखेगी कि किस कारण से इसमें गड़बड़ियाँ हुई थी नीट में और बाकी एग्जामों में किस प्रकार से गड़बड़ियाँ हुई हैं और इनको कैसे सुधारा जा सकता है। तो आने वाले समय में हम सोच रहे हैं कि जो इतनी सारी गड़बड़ी हुई है उन पे नकेल कसा जा सकता है और इस पे नकेल कसने के पूरे इंतजाम किए जा रहे हैं। तो मैं उन स्टूडेंट को फिर से बोल रहा हूं कि जो स्टूडेंट 25 का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं उनको टेंशन में आने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल ही। अब हम बात करेंगे कि ये जो चेंजेज हुए हैं, इन चेंजेज के कारण ReNEET हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो देखो यहाँ दो मत हैं। स्टूडेंट, जो स्टूडेंट सिलेक्शन रेंज में है वो स्टूडेंट चाह रहे हैं कि ReNEET नहीं हो और वो अपने हिसाब से सोच रहे हैं कि इन कारणों से ReNEET नहीं होगा। लेकिन जो स्टूडेंट सिलेक्शन रेंज में नहीं है, जैसे कि मान लो 655 मैंने कट ऑफ बताई थी, तो 655 के डाउन वाले जो स्टूडेंट है वो चाह रहे हैं कि ReNEET हो। और इसमें काफी सारे स्टूडेंट ये चाह रहे हैं, काफी सारे क्या जो सिलेक्शन रेंज में नहीं है वो सारे स्टूडेंट ये चाह रहे हैं कि ReNEET हो। तो सारे अपने अपने हिसाब से सोच रहे हैं। अभी जो ReNEET नहीं चाहते वो ये सोच रहे हैं कि ReNEET इस कारणों से नहीं हो सकता है। जो ReNEET चाह रहे हैं वो ये सोच रहे हैं कि इन कारणों से ReNEET हो सकता है। मैं आपको बता दूं कि इसके 50-50% चांस ही हैं, ReNEET हो भी सकता है 50% चांस है, ReNEET नहीं भी हो सकता है 50% चांस है। अभी आपको इस स्टेज पर कोई नहीं बता सकता कि कंफर्म ReNEET हो सकता है, कोई ये नहीं बता सकता कि कंफर्म ReNEET नहीं होगा, यानी कि कोई भी क्लियर नहीं बता सकता। मेरे अकॉर्डिंग इसके 50-50% चांसेज हैं। सुप्रीम कोर्ट 8 जुलाई को जो डिसीजन देगा वो दे सकता है कि ReNEET हो भी सकता है, वो ये भी डिसीजन दे सकता है कि ReNEET नहीं हो सकता। अब उसके पास में दोनों पक्ष रखे जाएंगे, government की तरफ से भी पक्ष रखा जाएगा जो एनटीए पक्ष रखेगा, और स्टूडेंट की तरफ से तो पहले ही पक्ष रखा जा चुका है जिसमें सारी गड़बड़ियां सामने आ चुकी हैं, वो पक्ष भी स्टूडेंट का रखा जा चुका है। लेकिन अभी यही है फाइनल कि ReNEET का जो फाइनल डिसीजन होगा वो सुप्रीम कोर्ट के उसमें होगा। वो हो सकता है ReNEET का ऑर्डर दे भी सकता है और, और नहीं भी दे सकता। ये 8 जुलाई को ही हमें देखना होगा इसमें, क्योंकि मैंने प्रीवियस ईयर में भी बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं जिन केसेस में कोर्ट के भी ऐसे कुछ तथ्य थे, ऐसे कुछ उसके ऑर्डर्स थे जो एनटीए को ध्यान में रखे हुए किए थे और कुछ ऐसे स्टूडेंट के ध्यान में रखे हुए किए थे। तो तब मैं उनको देखते हुए आपको बताता हूं कि इसकी 50-50 पॉसिबिलिटी है।
अब ReNEET न होने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं, तो देखो मेरा ये मानना है कि ReNEET नहीं होने का सबसे पहला रीजन ये है कि ये पॉलिटिकल इश्यू बन चुका है और जो जो आजकल पॉलिटिकल इश्यू बना है आज तक, उसका कभी समाधान इस government ने नहीं किया है। मैं आपको सच बताऊं, अगर विपक्ष इसमें कोई मुद्दा उठाता है तो government इसके बारे में बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती है। तो एक तो ये रीजन हो गया जो मैंने आपको बताया कि इसमें पॉलिटिकल इश्यू सबसे बड़ा कारण है कि ReNEET नहीं होने का। ये हो सकता है यहाँ पॉलिटिकल इश्यू यहाँ लग जाए और यहाँ पर जो government है सुप्रीम कोर्ट में इस प्रकार के तथ्य रखे कि उसमें सुप्रीम कोर्ट को ये मानना पड़े कि यहाँ इस स्टेज पर हम ReNEET नहीं करवा सकते, इस प्रकार के तथ्य रखे जाएं तो ये पॉलिटिकल इश्यू के कारण ऐसा हो सकता है। हमने पहले भी बताया था कि ये इसको अगर पॉलिटिकल मुद्दा नहीं बनाया जाएगा तो स्टूडेंट के फेवर में बात होगी, अगर पॉलिटिकल मुद्दा इसको बना लिया जाएगा तो स्टूडेंट के फेवर में बात हो पाना मुश्किल है। ये धीरे-धीरे पॉलिटिकल इश्यू बनता जा रहा है। अब दूसरा ये है कि government ये बोल देगी सुप्रीम कोर्ट को कि हमने इसके बारे में सीबीआई जांच बैठा दी है, सीबीआई जांच करेगी, जो दूध का दूध होगा पानी का पानी हो जाएगा, तो ये भी एक कारण हो सकता है यहाँ पर। दूसरी बात, एनटीए डायरेक्टर के रिप्लेसमेंट का भी हवाला दिया जा सकता है government द्वारा सुप्रीम कोर्ट में कि एनटीए के डायरेक्टर को हमने रिप्लेस कर दिया है, ये भी हो सकता है। दूसरा, government द्वारा ये भी कहा जा सकता है कि जो स्टूडेंट सिलेक्शन रेंज में हैं उनको ReNEET दिला करके उनका नुकसान क्यों किया जाए। देखो यहाँ मैंने पहले भी आपको बताया, इससे पहले भी बताया कि जो स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है उन स्टूडेंट की कोई गलती नहीं है बेचारों की, इनके कारण ये सारा का सारा सिस्टम ये चीटिंग के कारण हुआ है। इसमें दोनों तरह के स्टूडेंट पिस गए हैं, पिसना आखिर स्टूडेंट को ही है, तो इसमें दोनों तरह के स्टूडेंट जो सिलेक्शन रेंज में है वो स्टूडेंट में इसमें पिस रहे हैं, उनकी जो रैंक है वो काफी ज्यादा आ रही है, और वो स्टूडेंट तो पिस ही रहे हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा। 540 नंबर लाए हैं बेचारे, 530 लाए हैं, सॉरी 640 लाए हैं, 630 लाए हैं, 620 लाए हैं, उनकी क्या गलती है जो 620 में हम सोच रहे थे कि सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोनों तरह के स्टूडेंट हैं वो यहाँ पिस रहे हैं। तो government ये भी कह सकती है कि हम उन स्टूडेंट्स के साथ में ये अन्याय होगा जो स्टूडेंट सिलेक्शन की रेंज में हैं, तो ये भी यहाँ government की तरफ से मुद्दा उठाया जा सकता है, क्योंकि government नहीं चाह रही है कि ReNEET हो। अब government द्वारा ये भी कहा जा सकता है कि जो कमियां थी वो पंद्रह स्टूडेंट की हमने ReNEET करवा दिया है आपके आदेश के अकॉर्डिंग, ये सुप्रीम कोर्ट में हवाला दिया जा सकता है। तो ये पांच पॉइंट ऐसे हैं मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने आज तक सुप्रीम कोर्ट के प्रीवियस ईयर के फैसले भी देखे हैं और भी देखे हैं, तो उसमें मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये पांच पॉइंट government की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के पास में रखे जा सकते हैं, ये इश्यू हो सकते हैं जिनके कारण ReNEET नहीं होने का कारण हो सकता है फिफ्टी परसेंट।
अब 50 परसेंट हम मान लेते हैं ReNEET होने का कारण। 50 परसेंट चांसेज ये हैं कि ReNEET हो सकती है। उनका क्या कारण है? उनका कारण ये है कि paper leak हुआ है मास लेवल पर। ये हम सब जानते हैं इस बात को। इस बात को इंडिया का हर एक स्टूडेंट जो अनपढ़ है वो भी जान चुका है कि नीट में paper leak हुआ है। जो अनपढ़ है उसको ये समझाया जाता है कि आज तक जो 720 वाले कैंडिडेट्स हैं वो तीन तक ज़्यादा से ज़्यादा आए हैं, इस बार 67 कैंडिडेट आए हैं। तो अनपढ़ स्टूडेंट जो नीट की डेफिनेशन भी नहीं जानता है, नीट के बारे में बिल्कुल नहीं जानता, वो भी बता देगा कि ये चीटिंग हुई है, ये paper leak हुआ है, इसके कारण इतने सारे कैंडिडेट आए हैं। और paper leak के प्रूफ तो मिल ही गए हैं। सबसे पहले हम बात करें बिहार की, तो बिहार स्टेट के अंदर सबसे पहले जो ये paper leak हुआ था वो रांची में हुआ था। रांची के एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने ये पेपर है वो संजीव मुखिया को व्हाट्सअप किया है, उसके जो सीरियल नंबर भी हैं पेपर के वो भी उस व्हाट्सएप में आए हैं। और संजीव मुखिया ने फिर व्हाट्सएप पर जो सिंटू पिंटू जो भी है उनको भेजे हैं। और ये स्कूल में जहां 25-30 लोगों को ये रटाया गया था पहले दिन पेपर, हालांकि उन बच्चों के मार्क्स तो अच्छे नहीं आए हैं लेकिन पेपर रटाया गया था, वहां पर कंप्यूटर में ये डाउनलोड करके प्रिंट आउट लेकर के उन बच्चों को पेपर रटवाया गया था। इसके बीच में संजीव मुखिया ने रांची medical college के टेन डॉक्टर्स से ये पेपर सॉल्व करवाया था, उसने पटना के भी दो सोल्वर शामिल थे। तो इस प्रकार से ये पूरी की पूरी चेन सामने निकल के आ रही है। इसमें काफी सारे लोग और धीरे-धीरे सामने नजर में आ रहे हैं इसमें। तो ये मास लेवल पर पेपर आउट हुआ है, तो ये कारण हो सकता है ReNEET होने का। सबसे बड़ा कारण ये हो सकता है क्योंकि paper leak होने के सबूत मिल चुके हैं। पहले दिन पेपर व्हाट्सएप पर आ गया था, तो ये आप समझ सकते हैं कि ये paper leak हुआ है मास लेवल पे। अब गुजरात सेंटर पर भी चीटिंग हुई है। गुजरात सेंटर पर चीटिंग ये हुई है कि ये सेटिंग से सेंटर अलॉट किया गया है। अब हम इस बात को सब जानते हैं, सब जानते हैं, मतलब एनटीए भी जानता है, मिनिस्ट्री भी जानती है, हर एक लोग जानते हैं कि सेंटर अलॉट सिर्फ एनटीए ही करता है। तो उन स्टूडेंट का जिसमें 16 तो झारखंड के स्टूडेंट थे और भी दूसरे स्टेट के स्टूडेंट थे, उन स्टूडेंट को ये सेंटर अलॉट क्यों किया गया? एक स्पेसिफिक सेंटर, मनचाहा सेंटर स्टूडेंट तो नहीं ले सकता, स्टूडेंट को तो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट एग्जाम सिटी है वो फिल करनी होती है, उसके बाद एनटीए अलॉट करता है। तो इन स्टूडेंट को एक ही सेंटर अलॉट क्यों होगा? वो तो मिली भगत से अलॉट होगा ना। तो इसके प्रूफ मिल चुके हैं पूरे के पूरे। यहाँ एक एनटीए पर शक की सुई यहाँ गहरा रही है कि ये सेंटर अलॉट क्यों हुआ, ये किसकी वजह से हुआ। 9 और 10 अप्रैल को जो registration दोबारा ओपन किए थे उसमें 24 लाख 246 कैंडिडेट, सॉरी 24,246 कैंडिडेट ने दोबारा registration किया था। वो स्टूडेंट क्या सिलेक्शन रेंज में है? उन स्टूडेंट ने इतने बल्क में registration क्यों किया? क्योंकि जो स्टूडेंट सिलेक्शन रेंज में होता है वो तो पहले ही registration कर देता है। दो बार विंडो एक्सटेंड हुई थी, सोलह मार्च तक भी ये विंडो एक्सटेंड हुई थी, उसके बाद भी वो स्टूडेंट नहीं कर पाए और उसके बाद में अचानक दो दिन के लिए विंडो ओपन की जाती है, तो ये यहाँ भी एक शक वाला इश्यू बनता है यहाँ पर। फिर दूसरी बात, ReNEET होने का ये भी कारण है कि एकदम से इतनी सारी रैंक कैसे इंक्रीज हो गई। जहाँ सोच रहे थे 620 पर सिलेक्शन हो जाएगा, 630 पर हो जाता सिलेक्शन, लेकिन अभी 655 पर नहीं हो रहा है। इतनी सारी रैंक क्यों आ गई स्टूडेंट की, ये भी एक चिंता वाला विषय है। दूसरा, ReNEET होने का कारण ये हो सकता है कि 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि अगर एक स्टूडेंट को भी गैर कानूनी तौर पर फायदा मिलता है तो ये एग्जाम दोबारा करवाया जाएगा। ये 2015 में जब ReNEET हुआ था तब सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट था, उसमें 44 कैंडिडेट पकड़े गए थे, उसमें यानी 92 कैंडिडेट के व्हाट्सएप पर ब्लूटूथ से उनके पास आंसर की पहुँची थी। तब सुप्रीम कोर्ट में ने ऑर्डर दिया था कि एक भी कैंडिडेट को इसमें फायदा नहीं पहुँचना चाहिए। तो ये पॉइंट भी हो सकता है। इसके बाद में एक पॉइंट है कि अप्रोक्स 22 लाख स्टूडेंट री नीट की डिमांड कर रहे हैं, तो इसके कारण भी ReNEET हो सकता है। तो पाँच कारण मैंने ReNEET होने के बताए हैं और पाँच रीजन मैंने ReNEET नहीं होने के बताए हैं। तो अभी 50-50% चांसेज हैं कि ReNEET हो भी सकता है और 50% चांसेज ये हैं कि ReNEET नहीं भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा सुप्रीम कोर्ट में। इससे पहले मिनिस्ट्री द्वारा, एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा ReNEET का ऑर्डर दिया भी जा सकता है, उसको पावर है, वो ऑर्डर दे भी सकते हैं ReNEET का। लेकिन 8 जुलाई को जो हियरिंग होगी उसमें तो सारा सब कुछ मैटर क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सारे तथ्य, सारे साक्ष्य सुप्रीम कोर्ट के सामने होंगे। मैं उन बच्चों से सभी से यही बोलूँगा कि अगर आपने अभी तक स्टडी स्टार्ट नहीं की है तो नीट के जितने भी एस्पिरेंट हैं, तेईस लाख तीस हजार स्टूडेंट हैं, तैतीस हजार हैं, उन सबको स्टडी अभी स्टार्ट कर देनी चाहिए। ये सोचकर कि ReNEET होगा, ये सोच करके स्टडी स्टार्ट कर देनी चाहिए। ReNEET होगा तो आपको स्टडी स्टार्ट करने से फायदा हो जाएगा, नहीं होगा तो भी कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि आप फर्स्ट ईयर में जाके एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री पढ़ोगे तो यही चैप्टर्स, इनमें से कुछ चैप्टर्स वहाँ भी आपकी हेल्प करेंगे। तो आपको पढ़ाई आज से ही स्टार्ट कर देनी चाहिए, अगर नहीं की है तो। अगर स्टडी आपने स्टार्ट कर रखी है तो बहुत अच्छी बात है, आप कंटिन्यू स्टडी करते रहें। समय का कोई पता नहीं है, ReNEET हो भी सकता है, ReNEET नहीं हो सकता है, इसके बारे में कोई कुछ भी नहीं बोल सकता है आज के समय में, इसलिए आप तुरंत ReNEET स्टार्ट कर दें।
तो ये जानकारी थी कि ReNEET होगा या नहीं होगा, मोस्ट अपडेट्स के बारे में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं इन 2-3 दिन में, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दे, नहीं अच्छा लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मिलेंगे नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।